नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में देखेंगे Reasoning का टेन अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड क्वेश्चन लिए गए हैं। इसमें आपको सबसे आसान ट्रिक बताएंगे। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द को चुनिए। यहाँ पे विषम बताना है, बाघ, डॉल्फिन, जेबरा और मगरमच्छ। तो यहाँ पे देखिए ये तीनों क्या है, बाघ, डॉल्फिन और ये जेबरा, ये तीनों क्या है, ये स्तनपायी जीव है। और ये मगरमच्छ क्या है, सरीसृप है। तो ये आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, नीचे दिए गए प्रश्न का सही वेन आरेख बताएं। मोबाइल, लैपटॉप और इलेक्ट्रॉनिक यंत्र। मोबाइल या लैपटॉप दोनों क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक यंत्र होता है। तो ये इलेक्ट्रॉनिक यंत्र का बन जाएगा, मोबाइल का अलग होगा और लैपटॉप का अलग हो जाएगा। तो ये देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिया है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, दी गई संख्या में गलत संख्या ज्ञात कीजिए। इसमें से गलत संख्या बताना है। आठ, सोलह, चौबीस, चालीस, बासठ, एक सौ चार और एक सौ अड़सठ दिया गया है। इसमें से गलत बताना। आठ दूना सोलह, आठ तीन चौबीस, फिर सीक्वेंस में नहीं चल रहा है पता, तब क्या कर सकते हैं, ये दोनों नंबर को जोड़ लेंगे, सोलह और आठ को जोड़ लेंगे, कितना आ जाएगा चौबीस। फिर सोलह, फिर कितना को जोड़ेंगे, ये सोलह और चौबीस को जोड़ेंगे तो अगला संख्या आएगा। ये सोलह और चौबीस को जोड़ेंगे कितना आ जाएगा चालीस। फिर चालीस और चौबीस को जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा चौंसठ। यहाँ पे क्या दिया है बासठ, कितना आना चाहिए चौंसठ। चलिए आगे सॉल्व कर लेते हैं। चौंसठ में कितना जोड़ना होगा, चौंसठ में एक सौ चार जोड़ लेंगे तो एक सौ अड़सठ आ जाएगा। तो इसके जगह बासठ के जगह कितना आना चाहिए चौंसठ, गलत संख्या कौन हो जाएगा बासठ, तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी महीने की पाँच तारीख को मंगलवार पड़ती हो तो इसी महीने में पच्चीस तारीख के पाँच दिन पहले कौन सा दिन होगा। देखिए यहाँ ध्यान से देना है, पाँच तारीख को कौन सा दिन है, पाँच तारीख को, ये पाँच तारीख को मंगलवार है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं मंगलवार। अगर किसी भी दिन में सात दिन जोड़ते हैं तो वही दिन फिर से रिपीट करता है। अगर यहाँ पे सात दिन, पाँच में सात जोड़ लेंगे, पाँच में सात जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा बारह, सात पाँच बारह, तो बारह तारीख को क्या आ जाएगा मंगलवार हो जाएगा। फिर सात जोड़, सात दिन जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा उन्नीस, उन्नीस तारीख को भी मंगलवार होगा। अब देखिए पच्चीस में पाँच घटा लेंगे कितना आ जाएगा बीस, इसका मतलब बीस तारीख को कौन सा दिन होगा। अगर यहाँ पे एक दिन जोड़ लेंगे तो ये आ जाएगा बीस, और ये मंगलवार है, मंगलवार में एक दिन जोड़ लेंगे क्या आ जाएगा बुधवार। तो बुधवार देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या को चुनिए। देखिए बीच में क्वेश्चन मार्क है, इसका मतलब या तो यहाँ से अट्ठाईस और चौरासी को क्या करें, इस तरह से यहाँ पे ध्यान से देखिए एक बार, अट्ठाईस और ये चौरासी को क्या करें जो पैंतालीस आ जाए, या तो दूसरे तरीका से सोच सकते हैं, ये अट्ठाईस और सात को क्या करें जो बीस आ जाए। तो कैसे बनाना है देखिए, ये अट्ठाईस जो है ये सात से अगर भाग दे देते हैं अट्ठाईस को तो कितना आ जाएगा, सात चौके अट्ठाईस, कितना आ जाएगा चार, और चार को अपने मन से पाँच से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा बीस, तो ये वाला बीच वाला आ रहा है। फिर चौरासी को बारह से भाग दे देंगे कितना आ जाएगा सात, और सात एक्स्ट्रा अपने से पाँच से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इसमें भी पाँच से करेंगे कितना आ जाएगा पैंतीस, तो यहाँ वाला आ रहा है। इसका मतलब यहाँ भी भाग दे के देखेंगे पाँच नमा नौ पचे पैंतालीस, पाँच और पाँच अपने मन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं कितना आ जाएगा पच्चीस, पच्चीस देखिए ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, दी गई श्रृंखला में अगला संख्या क्या होगा, अड़तालीस चौबीस छियानवे अड़तालीस एक सौ बिरानवे क्वेश्चन मार्क। इसके लिए भी बहुत सारा तरीका है। देखिए अड़तालीस का आधा कर लेंगे कितना आ जाएगा चौबीस, और चौबीस को चार से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा छियानवे, फिर छियानवे का आधा कर लेंगे अड़तालीस, अड़तालीस का चार गुना कर लेंगे एक सौ बिरानवे, एक सौ एक सौ बिरानवे का फिर आधा कर लेंगे कितना आ जाएगा छियानवे, तो छियानवे देखिए ऑप्शन नंबर डी सही, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अब देखिए इसके लिए और तरीका है, क्या तरीका है देखिए ध्यान से। अगर यहाँ पे अड़तालीस को मल्टीप्लाई कर लेंगे दो गुना, अड़तालीस दूना छियानवे, छियानवे दूना एक सौ बारह, तो यहाँ चौबीस दूना अड़तालीस, अड़तालीस दूना कितना आ जाएगा छियानवे, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, निम्नलिखित चिन्हों में से कौन सा कौन से चिन्ह आपस में बदल दिया जाए जिससे समीकरण सही हल हो जाए। देखिए ऐसे क्वेश्चन जब भी आएंगे तो सबसे पहले वही ऑप्शन रखेंगे जिसमें भाग का चिन्ह दिया गया है। देखिए भाग का चिन्ह ऑप्शन ए में है और ऑप्शन डी में, ऑप्शन सी में भी है, तो यही पहले चेक करना है। तो ऑप्शन ए मान लेते हैं रखना है, तो भाग के जगह भाग के जगह क्या करना होगा, मल्टीप्लाई का चिन्ह देना है। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई का देंगे और मल्टीप्लाई के जगह भाग का देंगे। तो पहले क्या होगा, भाग होगा, तो बारह में दो से भाग दे देंगे कितना आ जाएगा छः, और ये छः तिया अठारह माइनस और यहाँ पे प्लस है फाइव, अठारह पाँच तेईस और तेईस में छः घटाएंगे कितना आ जाएगा सत्रह, तो सत्रह बराबर सत्रह आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए ही सही आंसर हो जाएगा। अगर यहाँ पे नहीं होता तब दूसरा चेक करते हैं ऑप्शन सी, जिसमें भाग वाला दिया रहता है वही अक्सर आधा अधिकतर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक निश्चित सांकेतिक भाषा में एक दो तीन से अभिप्राय है गर्म फिल्टर कॉफी, थ्री फाइव सिक्स से अभिप्राय बहुत गर्म दिन और फाइव एट नाइन से अभिप्राय है दिन और रात से। बताइए बहुत के लिए कौन सा शब्द होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए कॉमन वर्ड ढूंढना है, कॉमन अक्षर ढूंढना है। तो बहुत के लिए अगर यहाँ पे देखिए ये बहुत है और ऊपर में भी देखना है बहुत, ये वाला बहुत है और कहीं पे है नहीं है। अब देखेंगे बहुत में ऊपर में यहाँ देखिए थ्री फाइव सिक्स है और इसमें भी वन टू थ्री है, इसमें से कौन सा कॉमन वर्ड मिल रहा है।
कॉमन वर्ड कौन सा मिल रहा है, तीन मिल रहा है। इसमें गर्म है, कॉफ़ी है, इसमें भी गर्म है, तो गर्म के लिए ये थ्री हो जाएगा। तो थ्री को इस प्रकार से मान लेते हैं, गर्म को क्या करेंगे, ऐसे डिनोट कर लेते हैं। तो ये गर्म को यहाँ, यहाँ से ये वाला डिनोट कर लेंगे। ये यहाँ पे देखिए सिंबल, कोई भी सिंबल अपने से रख सकते हैं। अब देखिए फिर से यहाँ पे गर्म का कहाँ, यहाँ पे इस प्रकार से रखना है। इसमें से कॉमन वर्ड ढूंढना है और जो मिल जाएगा। अब देखिए फाइव एट नाइन से अभिप्राय दिन और रात से है, तो इसमें से अलग अलग है। फिर से यहाँ पे खोजना होगा, यहाँ पे जो मिल गया उसको छोड़ देना है। अब इसमें से कौन सा बच जाएगा, जो बचेगा वही आंसर हो जाएगा। तो देखिए इसमें सिक्स बच रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बी पी का पति है, क्यू ई का अकेला पोता है जो डी की पत्नी और पी की सास है, बी डी से रिश्ता क्या है। तो यहीं पे देखिए ध्यान से देना, ध्यान दे, से देखना है। बी बोल रहा है बी पी का पति है, तो बी पी का पति है तो ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा। अब आगे पढ़ेंगे, क्यू ई का अकेला पोता है जो डी की पत्नी है, पी की सास है, तो पी की सास कौन हो जाएगा, ई होगा, यहाँ पे ई हो जाएगा, ई हो जाएगा, तो ये सास माइनस हो जाएगा। और कौन है, जो डी की पत्नी है, जो डी की पत्नी है, तो ये डी क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। अब आगे क्या बोल रहा है, क्यू ई का अकेला पोता कौन है, क्यू है, तो इसका बेटा हो जाएगा, तो ये क्यू हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा, पोता, ये पोता हो जाएगा। अब आगे पढ़ेंगे, क्या बोल रहा है, बी डी से क्या रिश्ता है, मतलब ये डी जो है बी का, बी कौन लगेगा, डी का बी कौन लगेगा, ये पूछ रहा है बी का डी से क्या रिश्ता, मतलब डी जो है ये बी का रिश्ता क्या है। तो अगर ये इसकी पत्नी है और इसकी सास है तो ये पति पत्नी हो जाएगा, इसका कौन हो जाएगा, बेटा हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित आकृतियों में कितने त्रिभुज हैं, इसमें त्रिभुज गिनना है। तो यहाँ पे ध्यान से देखना, एक दो तीन चार पाँच छः, एक एक मिलके छः बना रहा है। यहाँ पे लिख लेते हैं, एक एक त्रिभुज जो है वन टू काउंट करने के बाद, एक एक करने के बाद ये छः हो गया। अब दो दो मिलके बनाएगा, यहाँ पे देखिए ये दोनों मिलके बनाएगा, ये दोनों और ये दोनों, दो दो मिलके कितना बना रहा है, तीन। दो दो त्रिभुज मिलके कितना बनाएगा, तीन। अब तीन तीन मिलके भी बनाएगा। यहाँ से देखिए रंग चेंज कर लेते हैं एक बार, ध्यान से देखिए यहाँ पे क्या करना है, ये तीन तीन मिलके फिर से बनाएगा, ये तीन मिलके बनाएगा और इधर से भी ये तीन मिलके बनाएगा और फिर इधर वाला भी तीन तीन मिलके बनाएगा, तो इधर नीचे से भी तीन तीन मिलके बनाएगा, तो तीन तीन मिलके कितना बनाएगा, छः बनाएगा। अब एक पूरा टोटल बड़ा वाला, ये पूरे टोटल का बड़ा वाला एक एक मिलके एक बना रहा है बड़ा वाला। तो अब देखिए जोड़ना है, छः तीन नौ एक दस छः सोलह, सोलह देखिए ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है।
चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।